रिशब्पन पर डगमगाया टीम का भरोसा अब इस खिलाडी को मिलेगा नमबर चार पर मौका भारतिय टीम के कोच रविवार शास्त्री ने लंबे समय से चर्चा में रहे नमबर चार स्थान के लिए युवा बल्लेबाज रेस आयर का समर्थन किया है शास्त्री ने अंग्रेजी अख़बार टाइमस ओफ इंडिया से बाचीत में बताया की वन अडे में अयर भारत के लिए नमबर चार पर बल्लेबाजी करना जारी रखेंगे शास्त्री ने कहा बीते दो साल में हमने जिन शित्रों पर ध्यान दिया है उनमें से एक है ज्यादा से ज्यादा युवाओं को टीम में लाना उदारन के तौर पर श्रेस आयर वह नमबर चार पर बल्लेबाजी करना जारी रखेंगे हाल ही में वेस्ट इंडीज के खिलाफ खत्म हुई तीन मैचों की वनड़े सीरीज में अयर ने नमबर चार पर ही बल्लेबाजी की थी और 71 तथा 65 के स्कोर किये थे अयर से पहले युवा बल्लेबाज रिशब पंत को नमबर चार के लिए आज माया गया था लेकिन वे पूरी तरह से वेपल रहे थे वेस्ट इंडीज के खिलाफ बनड़े सीरीज में रिशब पंत को नमबर चार पर बल्लेबाजी का मौका दिया गया था लेकिन वेग फ्लॉप साबित हुए जिसके बाद अब टीम मैनेजमेंट अईयर को इस नमबर पर मौका दे सकती है टीम इंडिया के लिए नमबर चार पर बैटिंग करते हुए अईयर कई मुश्किलें आसान कर सकते है टीम इंडिया में वापसी करने वाले अईयर ने कहा था कि मेरे लिए एक हिवा खिलाडी के रूप में एक साल बाद वापसी करते हुए टीम में अपनी जगह पकी करना बहुत महत्वपून है जब आपको टीम में अपनी जगेह पकी करनी होती है तब आपको मौके की तलाश होती है सुनील गावसकर ने भी कहा था कि नमबर चार पर बल्लेबाजी के लिए रिशब पंत को नहीं बलकि श्रेस आयर को भेजा जाना चाहिए था